हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैशिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एशह पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई हैं एक अवसर लेकर आई हैं मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे है यह हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रित वैवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूक, सहयोग और शान्ती की चिन्ता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो जो पृत्विय को मा मानती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सुनिस्टित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है International Solar Alliance, Global Warming के खिलाप, भारत की दुनिया को सौगात है International Yoga दिवस की पहल, मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंशा होती है तो स्वाभाविक है, हर भारतियक गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोड देश वाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुर्ण इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहां जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकर गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की रह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियों मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल पशक्ती है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल पशक्ती ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भव्य इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर इकोनोमी एक ऐसी इकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इन्फास्ट्रक्चर एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर जो आदुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साखार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो 14 पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर दिमांड हमारी अर्थे बवस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेस आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टनाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब 20 लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्ता की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को 20 लाग से 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक, ग्रह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है, ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है, ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्ष देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है, ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है, कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी, साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है, आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए, उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की व्यवस्थाएं अधिक सक्षम, अधिक समर्थ नजर आई हैं, वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी, वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में, किसान की जेब में पहुँच पाएगा, लेकिन यह हुआ, वो भी तब हुआ, जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे, ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे, जंधमन, आधार, मोबाईल, जे ए एम, जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉम था, जिसका असर हमने अभी देखा, अब रिफॉम्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है, नई उंचाई देनी है, ये रिफॉम्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे, ताकि किसान भी ससकत हो, और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में, क्रिशी पर कम से कम असर हो, ये रिफॉम्स, रेशनल टैक्स सिस्टम, सरवर और सपस्ट नियम कानूं, उत्तम इंफास्रक्टर, समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच, और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे, ये रिफॉम्स, बिजनेश को प्रोशाइट करेंगे, निवेश को आकरशित करेंगे, और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे, साथियों, आत्म निर्भरता, आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है, आत्म निर्भरता, ग्लोबल सप्लाई चेन में, कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है, और आज ये समय की मांग है, कि भारत हर्स परधा में जीते, ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए है, इससे समझते हुए, आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी, और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी, साथियों, ये संकट इतना बड़ा है, कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है, लेकिन इनी परिस्तितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति, उनकी संयम शक्ति का भी दर्शन किया है, खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं, ठेला लगाने वाले हैं, पट्री पर सामान बेचने वाले हैं, जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कस्ट जेले हैं, तपच्या किया है, ज्याक किया है, ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब भी है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्थिख हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महतोपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों कोरोना संकट में हमें लोकल मैनुफैक्टरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइ चेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है, संकट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंड्ट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए, इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है, लोकल के लिए वोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती, कि मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई, इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्राण्ड भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रयास्ता, लेकिन परणाम मिला, बहुत अच्छा परणाम मिला। साथियों, सभी एक्सपर्ट्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा। लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए। हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे। इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान, लोगडाउन फोर, पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा. राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी. मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कुरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे. साथियों, हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम, अर्थात जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सूख है. आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती हैं, 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा. इस दाइत्व को 130 करोड देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी. आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा. अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है. जब आचार, विचार, कर्तब्य भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है? हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं. हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे. इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ. आप अपने स्वास्त का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए. बहुत-बहुत धन्यवाद. नमस्कार, बहुत-बहुत स्वागत है अब सबका हमारे इस विशेश कारिक्रम में है. प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने राष्ट को संबोधित किया और जब आज संबोधित किया तो आगे के रोड मैप किये.